नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से PK advance psycho YouTube channel पर। NCERT class 11th psychology की बुक्स की हम चर्चा कर रहे थे। कुछ पार्ट्स हम पहले चैप्टर के पढ़ चुके हैं, उससे आगे की चर्चा आज हम करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल आइकन दबा लें, तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करें। दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। हम चर्चा आज करने वाले हैं कल से अगले पार्ट की। आपने अगर अभी तक पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो एक बार देख लें, क्योंकि ये क्लास आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाली है, न केवल क्लास इलेवेंथ के लिए अपितु एंड कंपटीशंस एग्जाम्स के लिए भी। तो हम आज चर्चा करेंगे मनोविज्ञान के विकास की। ठीक है मित्रों, तो चर्चा करते हैं मनोविज्ञान के विकास की। देखो, मनोविज्ञान का विकास आधुनिक विद्या शाखा के रूप में, आधुनिक विद्या शाखा के रूप में मनोविज्ञान जो पाश्चात्य विकास से एक बड़ा, बड़ी सीमा तक प्रभावित है, का इतिहास बहुत छोटा है। का इतिहास कैसा है? बहुत छोटा है। इसका उद्भव मनोवैज्ञानिक सार्थकता के प्रश्नों से संबद्ध प्राचीन दर्शनशास्त्र से हुआ है। हमने उल्लेख किया है कि आधुनिक मनोविज्ञान का औपचारिक प्रारंभ अठारह सौ उन्यासी में, ये महत्वपूर्ण चीज़ है कि आधुनिक मनोविज्ञान का जो औपचारिक जो प्रारंभ है वो कब हुआ? अठारह सौ उन्यासी में, ये आपको याद रखना है। और उससे भी महत्वपूर्ण चीज़ आपको क्या याद रखनी है, ये जो निर्माण किसने किया है? विलियम वुंट ने किया है। किसने किया है मित्रों? विलियम वुंट ने किया है, जर्मनी के लिपजिंग शहर में। जर्मनी में कहाँ पर दोस्तों? जर्मनी के लिपजिंग शहर में विलियम वुंट ने आधुनिक मनोविज्ञान का अठारह सौ उन्यासी में प्रारंभ किया था। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला को स्थापित किया। अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी के लिपजिंग शहर में जो विलियम वुंट हैं उन्होंने सबसे पहले मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की थी। तो यहाँ से प्रश्न आपके बार बार एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं, चाहे क्लास इलेवेंथ से हो चाहे कंपटीशन एग्जाम से भी संबंधित हो। तो यहाँ बिल्कुल आप सभी इस पर गौर करें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि सभी क्लासेस की वीडियो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की psychology में आपको यहाँ पर NCERT से पढ़ाऊँगा, सभी के लिए बेहद उपयोगी है। वुंट सचेतन अनुभव के अध्ययन में रुचि ले रहे थे। कौन से, किसके अध्ययन में? सचेतन अर्थात चेतन मन के बारे में वुंट की बात की थी और मन के अवयवों अथवा निर्माण की इकाइयों का विश्लेषण करना चाहते थे। वुंट के समय में मनोवैज्ञानिक अंतर्निरीक्षण अर्थात अपने अंदर देखना नहीं, अपनी आत्मा को जानना, अंतर्निरीक्षण अपने बारे में जानना द्वारा मन की संरचना का विश्लेषण कर रहे थे। किसका विश्लेषण कर रहे थे? मन की संरचना का विश्लेषण कर रहे थे, इसीलिए उन्हें संरचनावादी कहा गया। तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए यहाँ से बन सकता है कि संरचनावादी विलियम वुंट को क्यों कहा जाता है। यह प्रश्न बन सकता है। संरचनावाद के प्रवर्तक कौन है? विलियम वुंट है। विलियम वुंट ने कौन सा वाद दिया? संरचनावाद दिया। यहाँ पर हम ये भी देखें कि मन की संरचना का विश्लेषण करना ही क्या है? संरचनावाद है। अंतर्निरीक्षण एक प्रक्रिया थी। अंतर्निरीक्षण क्या थी? एक प्रक्रिया थी जिसमें प्रयोज्यों से मनोवैज्ञानिक प्रयोग में कहा गया था कि वे अपनी मानसिक प्रक्रियाओं अथवा अनुभवों का विस्तार से वर्णन करें। यद्यपि अंतर्निरीक्षण एक विधि के रूप में अनेक मनोवैज्ञानिकों की संतुष्टि नहीं कर सका, इसे कम मनोवैज्ञानिक माना गया क्योंकि अंतर्निरीक्षणीय विवरणों का सत्यापन बाह्य प्रेक्षकों द्वारा संभव नहीं हो सका था। अर्थात व्यक्ति अपने अंदर स्वयं देख सकता है, लेकिन बाह्य जो दूसरा व्यक्ति है वो उस चीज़ को नहीं समझ सकता, इसलिए इतना मनोवैज्ञानिक ये साबित नहीं हुआ। इसके कारण मनोविज्ञान में एक नया परिदृश्य उभर कर आया। अब देखो भाई, मनोविज्ञान में कौन सा जो परिदृश्य उभर कर आया है, आगे देखें। एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक कौन थे भाई मित्रों? William James. विलियम जेम्स कहाँ के रहने वाले थे? अमेरिका के, जिन्होंने कैम्ब्रिज मसाचुसेट्स में एक प्रयोगशाला की स्थापना की। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, सामान्य बुक्स पुस्तकों में आपको ये मिलेगा भी नहीं और कंपटीशन एग्जाम में बार बार ये पूछे जाते रहे हैं। हम विलियम जेम्स कहाँ के थे? अमेरिका के थे। ठीक है, कौन से विश्वविद्यालय से संबंधित थे? कैम्ब्रिज। और मसाचुसेट्स में एक प्रयोगशाला की इन्होंने स्थापना की थी। बेहद महत्वपूर्ण है, आप यहाँ से नोट करते जाएं दोस्तों। सभी क्लास पसंद आई तो क्लास को लाइक भी आप साथ के साथ करते रहें। लिपजिंग की एक प्रयोगशाला के कुछ ही समय बाद की थी। किसने? विलियम जेम्स ने, जो अमेरिका के संबंध से संबंधित थे, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से। उन्होंने कुछ ही समय बाद किसके? लिपजिंग में जो विलियम वुंट ने जो प्रयोगशाला स्थापित की, उसी कुछ ही समय बाद एक प्रयोगशाला की स्थापना उन्होंने की। मानव मन के अध्ययन के लिए एक प्रकार्यवादी उपागम का विकास किया। किसका विकास किया? प्रकार्यवादी उपागम का विकास किया। किसने? विलियम जेम्स ने। तो संरचनावाद विलियम वुंट से संबंधित है, जबकि विलियम जेम्स से संबंधित कौन है? प्रकार्यवाद। ये आप नोट करते जाएं दोस्तों, मैं आपको महत्वपूर्ण चीज़ बता रहा हूँ। विलियम जेम्स का विश्वास था कि विलियम जेम्स का विश्वास था कि मानस की संरचना पर ध्यान देने के बजाय मनोविज्ञान को इस बात का अध्ययन करना चाहिए कि मन क्या करता है। किसका अध्ययन करना चाहिए? कि मन क्या करता है तथा व्यवहार लोगों को अपने वातावरण से निपटने के लिए किस प्रकार कार्य करता है। उदाहरण के लिए प्रकारवादियों ने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया कि व्यवहार लोगों को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के योग्य।
कैसे बनाता है, कैसे बनाता है? विलियम जेम्स के अनुसार वातावरण से अंतःक्रिया करने वाली मानसिक क्रियाओं की, वातावरण से अंतःक्रिया करने वाली, वातावरण की अंतःक्रिया करने वाली मानसिक प्रक्रियाओं की एक सतत धारा के रूप में चेतना ही मनोविज्ञान का मूल स्वरूप रूपायित करती है। कौन? चेतना, अर्थात चेतन मन। उस समय के एक प्रसिद्ध शैक्षिक विचारक जॉन डीवी, अब चर्चा किसकी आ रही है? जॉन डीवी की। जॉन डीवी जो कैसे थे? शैक्षिक विचारक थे। कई बार प्रश्न पूछा जाता है, एग्जाम्स में आया हुआ है कि निम्न में से मनोवैज्ञानिक नहीं है, वहाँ आपको चार, तीन तो मनोवैज्ञानिकों का नाम दिया जाता है, एक जॉन डीवी का नाम दिया जाता है। तो जॉन डीवी क्या थे दोस्तों? शैक्षिक थे, एक शैक्षिक मनोवैज्ञानिक थे, शैक्षिक विचारक थे। शिक्षा पर इन्होंने ज़्यादा कार्य किया। ने प्रकारवाद का उपयोग यह तर्क करने के लिए किया कि मानव किस प्रकार वातावरण के साथ अनुकूलन स्थापित करते हुए प्रभावोत्पादक ढंग से कार्य करता है, प्रभावोत्पादक ढंग से कार्य करता है। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में, अब शताब्दी कौन सी आ चुकी है? बीसवीं शताब्दी। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में एक नई धारा जर्मनी में गेस्टाल्टवाद मनोविज्ञान के रूप में वुंट के संरचनावाद के विरुद्ध आई। तो प्रश्न यहाँ से कितना महत्वपूर्ण बना है, आप सोचें कि जो संरचनावाद है उसके विरुद्ध कौन सी धारणा आई? तो गेस्टाल्टवाद आई। कब आई? बीसवीं शताब्दी में आई। तो ध्यान क्या रखना है, बीसवीं शताब्दी में कौन सी गेस्टाल्टवाद मनोविज्ञान की धारणा आई और ये किसके विरुद्ध आई? वुंट के संरचनावाद के विरुद्ध आई। अगर आप नोट्स साथ में बनाना चाहते हैं तो नोट्स भी बना सकते हैं, आप अपने कॉपी पेन साथ में लेकर बैठें। क्लास पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मैं सारे लेसन्स आपको यहाँ पर पढ़ाऊँगा। इसने प्रात्यक्षिक अनुभवों के संगठन को महत्वपूर्ण माना। इसने प्रात्यक्षिक अनुभवों के संगठन को महत्वपूर्ण माना। मन के अवयवों पर ध्यान न देकर गेस्टाल्टवादियों ने तर्क किया कि जब हम दुनिया को देखते हैं तो हमारा प्रात्यक्षिक अनुभव प्रत्यक्षण के अवयवों के समस्त योग से अधिक होता है। बहुत ही अच्छी बात इन्होंने कही है। आगे देखें, दूसरे शब्दों में हम जो अनुभव करते हैं वह वातावरण से प्राप्त आगतों से अधिक होता है, अर्थात वातावरण से हमें जो भी प्राप्त होता है उसके बारे में बताया गया है। उदाहरण के लिए, जब अनेक चमकते बल्बों से प्रकाश हमारे दृष्टि पटल पर पड़ता है, अर्थात जब बहुत सारे बल्ब लाइट्स हमारे सामने जली हुई है और हमारे दृष्टि पटल यानी आंखों पर पड़ता है तो हम प्रकाश की गति का अनुभव करते हैं। जब हम कोई चलचित्र देखते हैं, जब हम कोई चलचित्र देखते हैं तो हम स्थिर चित्रों का तेज गति से चलती प्रतिमाओं को अपने दृष्टि पटल पर देखते हैं, इसलिए हमारा प्रात्यक्षिक अनुभव अपने अवयवों से अधिक होता है। अनुभव समग्रतावादी होता है। अनुभव कैसा होता है? समग्रतावादी होता है। यह एक गेस्टाल्टवाद है। यह क्या है? गेस्टाल्टवाद। गेस्टाल्ट का अर्थ ही दोस्तों क्या होता है? समग्र। पूछा जाता है बार बार प्रश्न एग्जाम में। जो गेस्टाल्ट है इसका सामान्य अर्थ क्या होता है? समग्र या पूर्ण हम इसे कह सकते हैं। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक के विषय में प्रत्यक्षण के स्वरूप की चर्चा करते हुए अध्याय पाँच में अधिक विस्तार से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर गेस्टाल्ट का सामान्य चर्चा की गई है, कुछ नहीं बताया गया है। यहाँ पर केवल गेस्टाल्ट का अर्थ बताया गया है, किसके विरुद्ध ये धारणा आई थी ये बताया गया है। अभी इसके प्रवर्तक कौन है, इसमें क्या है क्या नहीं है, ये सारी चीज़, ये सारी बातें अध्याय जब पाँच पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम इसको विस्तार रूप से देखेंगे। जुड़े जुड़े रहिए आप अध्याय, सभी अध्यायों को पढ़ने के लिए हमारे चैनल से सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को। सारे नोटिफिकेशन आपको अगर बेल आइकन आप दबा लेंगे तो सारे नोटिफिकेशन जैसी क्लास होगी आपको अपडेट मिल जाएगा। आगे देखें, संरचनावाद की प्रतिक्रिया स्वरूप एक और धारा व्यवहारवाद के रूप में आई। भाई संरचनावाद की प्रतिक्रिया स्वरूप एक धारा कौन सी आई? व्यवहारवाद, बिहेवियरिज्म के सन 1910 के आसपास जॉन वॉटसन ने, महत्वपूर्ण नाम है, इंपॉर्टेंट नाम है, चर्चित नाम है, जॉन वॉटसन ने मन चेतना के विचार को मनोविज्ञान के केंद्रीय विषय के रूप में अस्वीकार कर दिया। जॉन वॉटसन ने किसको? मन एवं चेतना के विचार को मनोविज्ञान के केंद्रीय विषय के रूप में कि मूलभूत ये विषय नहीं है, ये अस्वीकार करा किसने? जॉन ब्रॉडम वॉटसन ने 1910 में। वे दैहिक शास्त्री इवान पावलोव के प्राचीन अनुबंधन वाले कार्य से बहुत अधिक प्रभावित थे। कौन? John Broadham Watson. John Watson जो दैहिक शास्त्री कौन? इवान पावलोव, अर्थात जो अनु, अनुबंधन से संबंधित थे, अनुबंधन का सिद्धांत जिन्होंने दिया था, कुत्ते पर जिन्होंने प्रयोग किया था, उसके सिद्धांत से जॉन जो वॉटसन थे वो बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। उनके लिए मन प्रेक्षणीय नहीं है। मन प्रेक्षणीय, प्रेक्षणीय से मतलब मन हमें दिखाई नहीं देता है, मन को हम देख नहीं सकते अपनी आंखों से। और अंतर्निरीक्षण व्यक्तिपरक है। व्यक्तिपरक से मतलब अंतर्निरीक्षण अर्थात व्यक्ति अपने आत्मा को अपने अंदर वह क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, किस तरह की उसकी सोच है, कैसे वह सोचता है, ये सारा व्यक्ति स्वयं ही देख सकता है। अर्थात इसलिए क्या कहा गया है, इसे व्यक्तिपरक कहा गया है, क्योंकि उसका सत्यापन एक अन्य प्रेक्षक द्वारा नहीं किया जा सकता है। क्योंकि ये जो अंतर्निरीक्षण है ये किसी दूसरे के द्वारा नहीं किया जाता, स्वयं व्यक्ति के द्वारा ही किया जा सकता है, इसलिए इसे क्या कहा गया, व्यक्तिपरक कहा गया। उनके अनुसार एक विज्ञान के रूप में मनोविज्ञान क्या प्रेक्षणीय तथा सत्यापन करने योग्य है, इसी पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। उन्होंने मनोविज्ञान को व्यवहार के अध्ययन अथवा अनुक्रियाओं, उद्दीपकों जिनका मापन किया जा सकता है तथा वस्तुपरक ढंग से अध्ययन किया जा सकता है के रूप में परिभाषित किया। वॉटसन के वॉटसन के व्यवहारवाद, वॉटसन के व्यवहारवाद का विकास अनेक प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिकों द्वारा आगे बढ़ाया गया। अर्थात व्यवहारवाद, व्यवहारवाद को स्टार्ट वॉटसन ने किया, लेकिन अनेक मनोवैज्ञानिकों ने इस कार्य में और इस कार्य, इस क्षेत्र को और आगे बढ़ाया, जिन्हें हम व्यवहारवादी कहते हैं। इनमें सबसे प्रसिद्ध स्किनर है। व्यवहारवादियों में वॉटसन के बाद कौन सबसे ज़्यादा कौन प्रसिद्ध है? स्किनर है, जिन्होंने व्यवहारवाद का अनुप्रयोग विविध प्रकार के परिस्थितियों में किया तथा इस उपागम को प्रसिद्धि दिलाई। तो व्यवहारवाद को प्रसिद्धि दिलाई किसने? स्किनर ने। स्किनर के कार्य का इस पुस्तक में आगे वर्णन हम करेंगे। तो स्किनर कहाँ के थे, क्या कार्य उन्होंने किया, व्यवहारवाद में उन्होंने कौन-कौन से प्रयोग किए, ये सारी चर्चा आगे जो पुस्तक है उसमें हम, जो आपके पाठ है उसमें हम पढ़ेंगे। वॉटसन के बाद यद्यपि व्यवहारवाद मनोविज्ञान में कई दशकों तक छाया रहा, परंतु उसी समय मनोविज्ञान के विषय में एवं उसकी विषय वस्तु के विषय में कई अन्य विचार एवं उपागम विकसित हो रहे थे। एक व्यक्ति जिसने मानव स्वभाव के विषय में अपने मौलिक विचार से पूरी दुनिया को झंकृत कर दिया, वे थे सिगमंड फ्रायड। दोस्तों, मनोविज्ञान में महत्वपूर्ण रोल है किसका? सिगमंड फ्रायड का। उनके मौलिक विचारों ने पूरी दुनिया में जहाँ पर भी मनोविज्ञान को पढ़ा जाता है, समझा जाता है, पूरे में पूरे को हिला दिया अपने विचारों से। फ्रायड ने मानव व्यवहार को अचेतन इच्छाओं एवं द्वंद्वों का गतिशील प्रदर्शन बताया। तो प्रश्न आपसे पूछ सकता है, फ्रायड ने मानव व्यवहार को आ, कैसा प्रदर्शन बताया है? तो अचेतन इच्छाओं द्वंद्वों का गतिशील प्रदर्शन बताया है। मनोवैज्ञानिक विकारों को समझने एवं उन्हें ठीक करने के लिए उन्हें मनोविश्लेषणवाद को, मनोविश्लेषण को एक पद्धति के रूप में स्थापित किया है। तो मनोविश्लेषण का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था दोस्तों? सिगमंड फ्रायड ने दिया था। कल दोस्तों हम चर्चा करेंगे आधुनिक मनोवैज्ञानिक कुछ रोचक घटनाओं की। इसके लिए आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, और आपको क्लास कैसी लगी इसके लिए आप हमारे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करिएगा कि आपको क्लास कैसी लगी, आप किन विषयों को आप और पढ़ना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं, मनोविज्ञान से संबंधित जो इलेवन ट्वेल्थ की जो प्रश्नोत्तरी है उसको भी मैं शामिल करूंगा, जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछने की संभावनाएं होती हैं, तो उनको भी मैं आपको अभ्यास प्रश्नों के माध्यम से कराऊंगा। आप सभी ने हमारी क्लास को देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.